आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel jogi sir ki pathshala में। आज इस वीडियो में हम 10वीं कक्षा के गणित विषय की EXERCISE 3.2 के सातवें क्वेश्चन को सोल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन क्या कहता है, समीकरणों x माइनस वाई प्लस एक बराबर जीरो और तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस बारह बराबर जीरो का ग्राफ खींचिए। पहले क्वेश्चनों में हम करते आए हैं तो इसमें ग्राफ खींचने हैं। अब की बार इन्होंने एक और क्या कह दिया, एक्स अक्ष और इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक कोऑर्डिनेट ज्ञात कीजिए और त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है आपके बोर्ड के एग्जाम में भी। देखिए क्या है, हमें समीकरण जो दी हुई है x माइनस वाई प्लस एक बराबर जीरो। पहले हम इसी की टेबल बना लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर वन है। अगर मैं x की वैल्यू जीरो लूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ हम इसको पहले इजी करने के लिए पहले इसको इधर ले जाते हैं। x minus y is equal to क्या हो जाएगा, माइनस एक। ये समीकरण नंबर एक थी हमारे पास। x का मान अगर मैंने जीरो लिख लिया, ये जीरो हो जाएगा, तो minus y is equal to minus one means y की वैल्यू वन होगी। हम टेबल बना रहे हैं यहाँ पे एक्स वाई, एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू कितनी आ गई, एक आ गई। अगर हम x की y की वैल्यू सपोज करो, y की वैल्यू मैं टू ले लेता हूँ, तो यहाँ पे x minus two is equal to minus one, ये इधर जाके x is equal to ये प्लस का हो जाएगा माइनस वन, x का मान कितना आ गया, वन आ गया, तो y की वैल्यू टू, x का मान कितना हो गया, वन। ठीक है, इसी तरह दूसरी इक्वेशन हमारे पास क्या थी, तीन एक्स प्लस दो वाई, वो माइनस ट्वेल्व है, इधर जाके मैं इसको क्या कर दूं, ट्वेल्व, ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन आ गई। अगर मैं x की वैल्यू जीरो लेता हूँ, x is equal to zero, तो दो y is equal to twelve और y का मान कितना हो गया, छः। टेबल में लिख लीजिए x y, x का मान शून्य, y का मान छः। और अगर मैं y की वैल्यू जीरो ले लेता हूँ तो ये जीरो हो गया, मीन्स तीन x is equal to twelve और x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी, तो y का मान जीरो, x का मान चार। हमने पहले इसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है, सॉरी ग्राफ में रिप्रेजेंट करना है, नंबर लाइन पे नहीं। ये हमारा ओरिजिन हो गया, मूल बिंदु। यहाँ पे हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात, x हो गया, x डैश माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, इधर हमारे पास y डैश है माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, एक दो तीन चार पाँच, ये y हो गया। पहले इसमें x की वैल्यू जीरो, इसके ऊपर y का मान एक, ये पॉइंट हो गया जीरो वन। इसके बाद x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू वन। इसके बाद क्या है, x की वैल्यू वन है, y की वैल्यू टू है। x की वैल्यू वन है और y की वैल्यू कहाँ है, टू है, तो हमारे पास कौन सा हो गया, ये हो गया, सॉरी x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू, हमारे पास कौन सा हो गया, ये पॉइंट हो गया, वन एंड टू हो गया। नेक्स्ट में हम क्या है, x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू छः, छः हो गया, ये पॉइंट हो गया। अच्छा, ये लाइन हमने खींची नहीं थी तो मैं इस लाइन को खींच लेता हूँ, क्या बनेगा, ये ऐसे लाइन बन जाएगी, और लाइन का नाम भी लिख लेते हैं हम, x minus y plus one is equal to zero. दूसरा क्या है, दूसरी लाइन x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू छः, x का मान जीरो छः, ये हो गया जीरो छः। दूसरा क्या है, x का मान चार, y का मान शून्य, ये हो गया। तो अगर हम इनको मिलाते हैं तो फिर हमारे पास ये ग्राफ में होता है तब बिल्कुल सीधा बनेगा, ठीक है। ये हमारे पास ऐसे बन गया, इक्वेशन क्या बन गई हमारे पास से, तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर है कितना हो गया, बारह, ठीक है। यहाँ पे ये यहाँ दो और यहाँ पे तीन, ये जो पॉइंट आएगा यहाँ, अगर आप जब ग्राफ में देखोगे तो x का मान दो होगा और y का मान कितना होगा, तीन होगा। अब इन्होंने क्या कहा, हमने ग्राफ खींच दिया, अब इन्होंने बोला x अक्ष, x अक्ष कौन सा है, ये हमारा x अक्ष है। इसके बाद और इन रेखाओं से, कौन सी रेखा, एक रेखा ये और एक रेखा से बने त्रिभुज। अब आपको यहाँ पे कहीं पे त्रिभुज नजर आ रहा है, हाँ जी ये बन रहा त्रिभुज, यहाँ से लेके यहाँ तक मेरा जो है ये त्रिभुज बन गया, ठीक है। तो बने त्रिभुज के शीर्षों के, मान लो हम इनके नाम दे देते हैं, ये मैंने नाम दे दिया ए, ये मैंने दे दिया बी, ये मैंने दे दिया सी। त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष, अब ए कितना हुआ, ए, ए पॉइंट में मेरा क्या आ गया, दो तीन हो गया। बी पॉइंट क्या हुआ मेरा, बी पॉइंट एक्स का मान माइनस एक का वाई का मान जीरो, माइनस एक जीरो। और सी पॉइंट मेरा क्या बना, सी क्या है, एक्स का मान चार है और वाई का मान शून्य है, चार जीरो। ये हमने इनके शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कर दीजिए। अब और बोला त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए, मतलब इनको हमने पेंसिल से कलर कर दिया, छायांकित कर दिया। तो इस तरह से इस वीडियो में हमने EXERCISE 3.2 के लास्ट क्वेश्चन को सोल्व किया। नेक्स्ट वीडियो में हम अगली एक्सरसाइज के पहले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।